नमस्कार मैं हूँ विने सिंग आपका बहुत-बहुत स्वागत है जार्खन में नौकरी की बात अब दूर की हो चुकी है क्योंकि जार्खन में अब एक नई समस्या रही है जी हां अच्छी भी हो सकती है लेकिन इस्टूडेंट के लिए दिक्कत भी हो सकती है अस्थानियता निती में एक नया सुधार करने की उजना है जार्खन अस्थानियता निती अब बदल सकती है स्वयम मुकमंत्री है मनसोरे ने इसकी जानकारी देते हुए कहा है कि वर्तमान अस्थानियता निती में कई दिक्कते हैं इसलिए इसे सुधार अजा सकता है तो चलि कब मिलेगा नौकरी और साथ में बताएंगे कि क्या जारखन में सोनी कुमारी केस का फैसला जल्द आ जाएगा आपको ये भी बताएंगे कि बिहार में फॉरेस्ट की कई वेकेंसी आई हुई है और आप अपनी तयारी घर में कैसे रख सकते हैं आपको हम तीन साइट बताते हैं एक तो winnerisacademy.com दूसरी साइट है अब तक news.live और तिसरी साइट है gkgs.live तीनों साइट पर जाकर अपनी तयारी आप कर सकते हैं आपको इससे काफी मदद मिलेगी अपनी तयारी को करने में जो लोग online classes हमारे साथ करना चाहते हैं वो दिये ग एसी बीपीएसी और उपीएसी की तयारी घर बैट करके कर सकते हैं एंसी आटी से भी कर सकते हैं तो चलिए आज की हम खबरों की सुरुआत कर लेते हैं और सबसे बड़ी खबर जो इस वक्त में आ रही है वो खबर यह है कि जारखन में अब कुछ तिनों तक नौकरी नहीं मिलने वाली है जी हां हलाकि जेपीएसी पर इसका कोई असर नहीं पड़ेगा क्योंकि जेपीएसी में आमत और पर अस्थानेता निती से कुछ भी लेना देना नहीं होता है लेकिन यह असर खास तौर पर जो समझ में आ रहा है क्लास थिरी और क्लास फोर के जौब पर पढ निती लागू करना चाहते और इस नए अस्थानेता निती को लागू करने के लिए तीन सदस्यों के कमिटी बनाई चाहेगी तीन सदस्य की कमिटी यह तै करेगी कि नई अस्थानेता निती कैसी होनी चाहिए नई अस्थानेता निती में कौन-कौन सी चीजे होनी चाहिए क काहिर सी चीज है कि इसे लेकर इस्टूडेंट के पसीने आ गया है इस्टूडेंट को समझ में नहीं आ रहा है कि उन्हें अब नौकरी मिलेगी यह फिर बाबुलार महरंडी पहले मुखमंत्री थे उन्होंने एक डौमिसाल सिस्टम लागू किया था और उसके बाद वो पु क्या उन्नी सो पचासी के कटफ के अस्थान पर उन्नी सो बतिस का खातियान दोमिसाल निती लागू होनी चाहिए क्योंकि जैसे ही यह मुद्दा आएगा जाहिर चीचीज है समाज में दो घड़े बन जाएंगे एक पच्छ में बोलेगा दूसरा भी पच्छ में बोलेगा कई लोगों का मैसेज देख रहें और यहां पर यह बता दें कि इससे सवाल सामने यह आएगा कि आने वाले समय में क्या नौकरी मिल जाएगी वर्तमान जो इस समय में जो सरकार के पास जो हम तक जो खबर आई है उसके मुताबिक वर्तमान सरकार ने यह कहा है कि हलाकि पत्कारों से बात्चित किया गया था जिसमें बताया गया कि अस्थानियता निती परिभासित जो की गई है उस पर सवाल है बहुत से प्रस्ट है और इसके विरोध में लोगों ने आंदोलन किया था इसलिए अस्थानियता निती में बदलाव हो सकता है समिच्छा हो सक और आगे देखा जाएगा कि इसमें किसा बदलाओ जरूरी है। हम आपको पूरी स्थिती बताएंगे ऐसा क्यों बोला गया क्या इसके पीछे की द्रन निती है। तीन सदस का कमेटी बनाया जाएगा तीन सदस मिल करके तई करेंगे कि ये अस्थारता निती सही है ये गलत है बरत्मान निती की समिच्छा हो रही है तकनिकी पहलू पर विचार किया जाएगा और सरकार के निजदेश के बाद कार्मिक विवाग की और से अस्थारता निती के लिए जो कमिटी बनेगी वह बताएगी कि कहां कहां परिवर्तन हो सकता है 1932 के खातियान के अगर बात की जाए तो जाकर मुक्ती मुर्चा के एजंडे में ये रहा है शुरू से रहा है और इसे लागू करना उनकी एक उनकी हो सकती है कि उन्होंने बोला था इसलिए लागू करेंगे जो कमिटी बनाएंगे उसमें अपर मुक्त सच्चीव अस्तर के अधिकारी होंगे कार्मिक विभाग द्वारा सियमो से ही अधिकारी का नाम भी मांगा गया है इस समय में और वर्तमान अस्थानिता निती जो 18 अपरेल 2016 को बनाया गया था रगवर्दास सरकार की तरब से जिसमें 1985 को कटफ डेट माना गया था जारखन में 1985 के पहले रहने वाले लोगों को अस्थानिय माना गया है इसी के अनुरूप तिर्ति और चतुर्त वर्ग में नुक्ति का प्रात्मिक्ता देने का प्राबधान किया गया है इसलिए अब यहां पर देखना पड़ेगा कि नई जो 1932 की खातियान अगर लागू हो जाती है तो क्या इसे जारखन के जो लगबक तीन करोड जनता हैं क्या वो सही माइने में स्युकार कर पाएंगे यह सरकार इसके पीछे क्या रनिती बना रही है हम आपको समझाते हैं यह ग्यनीत क्या है सरकार बने हुए तकरीबन आठ महीने बीद गये हैं आठ महीने के दावरान सरकार की और से कोई भी नई वेकेंसी नहीं लाई गई लिहाजा ट्विटर पर सोशल मीडिया पर यूटूब चैनल पर फेस्बुक में लगातार सरकार को आलोचना जिलना पड़ रहा है सरकार को इस समय में कटगरे में खड़ा किया जा रहा है विपच्छी पार्टी भी आगे आ रही है जाकर मुक्ति मूर्चा का बोट बैंक कौन सा है ये भी समझना होगा अगर आप पूरे वोट की गनित देखेंगे तो मूलवासी और आदिवासियों का बड़ा तपका जेमें के साथ खड़ा रहता है ऐसे में जेमें के एजेंडे में 1932 के खातियान का जिक्र नहीं हो तो ये फिर बेमानी लगता है जेमें की वर्तमान सरकार ये जरूर चाहेगी कि वह 1932 के खातियान को लागू कर दे जिससे कि यहां के मूलवासियों को लाब दिलाने की कोशिस नजर आए ऐसे में फिर से समाज में दो अलग-अलग विचार उत्पन हो जाएगा लोग उसमें उलज जाएंगे और जो डिमांड और सोशल मीडिया कैम्पेंड चल रहा है वह कमजोड पड़ेगा सरकार की ये योजना ये भी है कि सरकार के पास फंड की कमी हो गई है ऐसे में नई वेकेंसी की बात करने वालों के लिए बहुत बड़ा जटका होगा जैसे ही नई अस्थानेता निती आएगी मामला कोट में चला जाएगा हलाकि सोनी कुमारी के मसले के बाद बहुत हद तक इस्तिती साप हो जाएगी जिसमें अभी तक सुनवाई के कोई आसार नजर नहीं आ रहे है जारखन में ही तो रोना है कि टीचर की वेकेंसी पांच-पांच वर्ष से लोग इंतजार कर रहे हैं उनका कुछ नहीं होने वाला है नई टेट के लिए भी लोग आंदोलन कर रहे हैं टेट लिख करके आप क्या किजिएगा पंचाइच सची वाला लगातार आंदोलन रत हैं उनकी सुनने वाला कोई नहीं है पारा सिचक ने एलान कर दिया कि पांस सितंबर से वह आंदोलन शुरू कर देंगे सरकार ने भी एलान कर दिया है कि वो नई अस्थानेता नितीब बनाएंगे ऐसे में सब मिला करके आम इवाओं को क्या मिला आप ज़रा सोचिए आम इवाओं को इसमें क्या मिला है अब आपको ले करके चलते हैं बिहार बिहार में फोरेस्ट विभाग की बड़ी संक्या में वेकेंसी आई है जारखन में फोरेस्ट गाट की कोई वेकेंसी का कोई नामों निशान अभी नहीं दिख रहा है लेकिन बिहार में तकरिबन 500 पदों के लिए वेकेंसी निकाले गई है अधिक जानकारी के लिए आप अ किसी परकार से दिक्कत होगा ये फिर इसमें सुधार हो सकता है सुधार होगा तो कैसे होगा कौन करेगा ऐसी कई सवाल है जो जनता के जहन में होंगी जनता जिसे इस समय में मांगती होगी उत्त हमने आपको पिछले एपिसोड में बताया था कि विधायक सांसत के पास कई चिठ्थी बेजी गई है लोगों ने जाकर के चिठ्थी सब्मिट किया है उनसे आसा है कि वो सारी चीजों पर विचार करेंगे लेकिन यहां पर नौकरी की वेकेंसी आएगी इसके लिए विचार नहीं होगा अब वेकेंसी अभी फिलाल अब आने वाली नहीं दिखती है हाल के दिनों में एक न्यूज वाइरल हुआ था और इस वक्त इस न्यूज को बताने का है हाल के समय में एक न्यूज वाइरल हुआ था और उसमें तस्वीर दिखा कर बताया गया था कि ये सरकार में अगामी तीन साल तक कोई वेकेंसी नहीं आने वाली है हमने सबसे पहले बताया था कि ये फर्जी खबर है वाइरल होने वाली तस्वीर गलत है 11 घंटे के बाद मुखमंत्री का ट्वीट आया उन्होंने अपने ट्वीटर हैंडल पर लिखा कि कुछ विरोधी पार्टी के लोग जान बूझ करके इस न्यूज को प्रचारित कर रहे हैं कि कोई वेकेंसी नहीं आने वाली है जबकि ये सरकार बहुत जल्द सारी वेकेंसी लाईगी जाहिर सी चीज है लोगों को उमीज जगई लेकिन मीडिया से बात करते हुए सरकार के मुख्या ने जिस रूप में कहा कि नई अस्थानेता निती आएगी इससे लगता है कि कमिटी की रिपोर्ट आने में अस्थानेता निती को एक्सेप्ट करने में मामला न्याले में नहीं जाने में सब मिला करके दो-तीन साल फिर से निकल जाएंगे ऐसे में वो न्यूज सही प्रतीत हो जाता है सरकार को यहां पर दिखाना पड़ेगा कि वह इवाओं को देखकर बनाई गई सरकार है इवाओं उनके साथ खड़े हैं और इवाओं चाहते हैं कि उनको रोजगार दे दिया जाए गौर्मिंट की मंसा क्या है यह सरकार को अस्पस्ट करना चाहिए क्योंकि इस प्रकार की खबर से सरकार की छबी को नुक्सान पहुँचता है सरकार की छबी जो जनता में अच्छी थी तभी तो नए सरकार को चुना गया था इसलिए हम उमीद करते हैं कि सरकार बहुत जल्द अपना स्टैंड किलियर कर देगी और ये बताएगी कि वह इवाओं के लिए वेकेंसी लेकर के आ रही है JPSC की वेकेंसी खबरों के मताबिक सितंबर में आ जाएगी JPSC में किसी प्रकार का कोई अस्थानिता निती लागू नहीं होगा हमारे साथ आप ऐसे जुड़े रहेंगे जो खबर काम की होगी आपके लिए होगी वो जरूर बताई जाएगी जो लोग JPSC की त्यारी कर रहे हम उनको बता दें कि वो नोट्स बनाने की प्यक्टिस जरूर करेंगे फ्लो चार्ट जरूर बनाएंगे क्योंकि बिना फ्लो चार्ट का मार्क्स नहीं आता है अगर आप UPSC की त्यारी कर रहे हैं तो और अच्छी बात है क्योंकि UPSC की त्यारी करते हुए JPSC और BPSC को निकालना आसान हो जाता है सिर्फ आपको स्टेट के लिए एक्स्ट्रा पढ़ना पड़ता है तैयारी कैसे करें इसके लिए कई वीडियो हमारे प्ले लिस्ट में दिया हुआ है आप जरूर से देखेंगे और यह भी जरूर से देखेंगे कि आप NCRT को जरूर पढ़िए घर में पढ़िए तैयारी कीजिए किसी दूसरे के साथ भी अगर तैयारी कर रहें तो बहुत अच्छी बात है हमारे साथ भी करना चाहते हैं तो जुड़ कर के कर सकते हमारा नंबर नीचे मैसेज बॉक्स में दिख रहा है हमसे जुड़ने के लाप सभी का सुक्रिया धन्यवाद कर दोसरे कर दो ूसरे कर दो का सभेश कर दो जाज़िए झाल अबर बिता हम काれ धन्यारी का बहुत कर दो भी ते Dale उन्यारी शेन झाल झाल